परिचय क्या तुम जानती हो कि जैविक वर्गी करण क्या है? जी विज्ञान में जैविक वर्गी करण अत्वा बैज्ञानिक वर्गी करण एक विधी है जिसके द्वारा जी विज्ञान जीवों को समूह एवं प्रकारों में बाटते हैं जैसे की वन्ष अत्वा जाती आधुने जैवी करण वर्गी करण का मूल कैरूलस लिनियस के कार्यों में है, जिन्होंने जातियों को सामान्य भौतिक गुणों के अनुसार वर्गी कृत किया है इस वर्गी करण का संशोधन डार्विन के उत्तराधिकार के सिध्धान से तालमेल बिठाने के लिए होता रहा है उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगी जैविक वर्गी करण को परिभाशित करना वर्गी करण के इतिहास का अध्यन करना विभिन जगतों को पहचानना द्वी जगत वर्गी करण को समझना तीन जगत वर्गी करण का अध्यन करना चतो जगत वर्गी करण के बारे में जानना 5 जगत वर्गी करण के बारे में जानना, 6 जगत वर्गी करण के बारे में समझना, मुनेरा जगत के गुणों को समझना, आध्य बैक्टीरिया की संग्रचना तथा गुणों का अध्यन करना, यू बैक्टीरिया की संग्रचना तथा उनके गुणों का अध्यन करना वर्गी करण का इतिहास अरस्तु मिस्र के दार्शनिक थे जिन्हें जन्त विज्ञान का जनक कहा जाता है उन्होंने अपनी पुस्तक हिस्टोरिया अनिमेलिया में जन्तुओं को वर्गी कृत किया अरस्तु के दो मुख्य समूह थे इनेमा बिना लाल रक्त वाले जन्तु अक्षे रुकी तथा इनेमा लाल रक्त वाले जन्तु कशे रुकी इनेमा को पुनह ओवी पारा तथा विवी पारा में बांटा गया थ्रियो फ्रास्टस ने पादपों को उनके रूप तथा संघटन के आधार पर वर्की कृत किया उन्होंने उसे व्रिक्ष, घास, छोटे घास, जड़ी बूटी के समूह में बाटा थ्रियो फ्रास्टस ने 480 पादपों को अपनी पुस्तक हिस्टोरिया प्लांटाम में नाम दिया तथा वर्नन किया जोन रॉय ने पहली बार जन्तु प्रजाती पद को प्रस्तुत किया तथा परिभाशित किया उन्होंने अपनी Historia Generalis Planterum में 18,000 से अधिक पादपों तथा जन्तुओं का वर्णन किया, तथा जन्तुओं की पहचान के लिए शब्द विकिसित किये वर्गी कारण की आधुनिक पद्धती की शुरुवात 1718 E.S.V. में शुरू हुई जब कैरलस Linneus ने अपनी पुस्तक Systema Natura के दस्वे संसकरण को प्रस्तुत किया उन्होंने सामान्य गुणों के आधार पर यह भी पहचाना कि विभिन प्रजातियों को व्रिहतर प्रकारों में वर्गी कृत किया जा सकता है, जिसे उन्होंने टेक्सौन कहा वर्गी करण की पद्धती जीवों के वर्गी करण की भिन भिन विधिया है, जगत की संख्या के अनुसार वे निम्न लिखित हैं, द्वी जगत पद्धती, तीन जगत पद्धती, चार जगत पद्धती, पांच जगत पद्धती, छे जगत पद्धती वर्गी करण की द्वी जगत पद्धती अरस्तु के काल से ही जीव विज्ञान ने सजीव जगत को दो जगतों में विभाजित किया वे हैं पादप तथा जन्तु जगत कैरूलस लीनियस ने भी सजीवों को दो भागों में विभाजित किया जन्तु के लिए अनिमेलिया तथा पादपों के लिए वेजडेबिलिया उस काल में दो जगत पद्धती बिलकुल तर्क युक्त था क्योंकि पादप तथा जन्तु स्पष्ट विभेदित हो सकते थे वर्गी करण की तीन जगत पद्धती जर्मन प्रकृतिविद अर्नेस्ट हेकल ने 1866 इस्वी में अपने जन्रल मॉर्फॉलोजी डर ओगनाईजेशन में एक कोशिकिय प्रोटोजोवा तथा शैवाल को शामिल किया तथा तीसरा किंडम प्रोटेस्टा को जन्म दिया प्रोटेस्टा का अर्थ होता है सवों में प्रथम अथवा आधिकालीन वर्गी करण की चार जगत पद्धती 1930 में फ्रांसिसी समुद्री जीव विज्ञानी एडवर्ड चेटन ने जीवों के दो प्रकारों प्रोकेरियोट जिसमें केंद्रक का अभाव था तथा यूकेरियोट अधिक जटिल जीव जिसमें केंद्रक था की पहचान की 1938 में अमेरीकी जीव विज्ञानी हावर्ड एफ पोपलैंड ने चौथे किंग्डम मुनेरा प्रोकेरियोटा को निर्मित किया, जिसे अब किंग्डम प्रोकेरियोटा कहा जाता है. वर्गी करण की पाँच जगत पद्धती 1979 में अमरीकी परितंद्र विद रॉबर्ट एच हिट्टेकर ने प्रतिपादित किया कि फंजाई अन्य सूक्ष्म जीवों से काफी अंतर रखता है, जिससे उसे एक अला किंग्डम नाम दिया गया. इन्होंने वर्गी करण की पाँच जगत पद्धती को जन्म दिया. इसके अंतरगर्थ था मुनेरा, प्रुटेस्टा, पंजाई, कवक, प्लान्टे, पादप, एवं अनिमेलिया जन्तू. पाँच जगत वर्गी करण कोशिका की जटिलता, जीवों की जटिलता, पोशन के प्रकार तथा मुख्य पारितांतरिक भूमिका पर आधारित है. विट्टेकर की योजना को सजीवों के तारकिक वर्गी करण के रूप में आज भी व्यापक स्वीकृती मिली है. वर्गी करण की छै जगत पद्धती हाली में वर्गी करण की छै जगत पद्धती को तीन सूक्ष्म जीव विज्ञानियों, कार्ल वुएस, ओकंदलर तथा ML वीलिस ने 1990 में प्रस्तावित किया. वुएस, कंदलर तथा वीलिस ने सभी जीवों को तीन मुख्य समूहों में प्रस्तावित किया, जिसे डोमेन या प्रांथ कहा गया, तथा जो किंग्डम स्थर, यूकेरिया, बाक्टेरिया तथा आर्किया से उपर था. वुएस की पद्धती में प्रांथ यूकेरिया छे जगत के चार जगतों प्रोटिस्टा, फंजाय, पादप तथा जन्तु जगत को शामिल करता है. अन्य दो प्रांथों में से प्रत्येक में सिर्फ एक जगत है. प्रांथ बैक्टेरिया में किंग्डम यूबैक्टेरिया तथा प्रांथ आर्किया में किंग्डम आद्य बैक्टेरिया आए. पाच जगत के गुण कोशिका के प्रकार, कोशिका भित्ती, नाभिकिय जिल्ली, शरीर संग्रचना, पोशन के प्रकार किंग्डम मौनरा के अंतरगर्थ प्रोकेरियोटिक आता है. उनमें केंद्रक जिल्ली का अभाव होता है. वे प्लास्टिद्स, माइटोकॉंड्रिया तथा विक्सित, 9 प्लस 2, स्ट्रैंड, फ्लाचला से वंचित होते हैं. मौनरा की कोशिकाएं अती सूक्ष्म होती हैं. वे प्राया एक कोशिकी अजीव होते हैं. पोशन के मुख्य प्रकार अवचूशन हैं, किन्तु इनके कुछ समूह प्रकाश संग्षलेशी अत्वा कैमोसी थैंग्टेक होते हैं. प्रजनन साधारनत विकंडन अत्वा मुकुलन द्वारा अलेंगिक होता है. प्रोटो सेक् नौस्टोक, ओसलेटोरिया, बैक्टीरिया. किंग्डम मोनरा अत्वा प्रोकेरियोटा को दो उपजगतों आध्य बैक्टीरिया तथा यू बैक्टीरिया में बांटा गया है. आध्य बैक्टीरिया अधिकांश आध्य बैक्टीरिया स्वपोशी होते हैं. आध्य बैक्टीरिया अपने उपा पचई क्रियाओं को करने के लिए आवश्यक ऊजा, रासायनिक ऊजा के ओक्से करण से प्राप्त करते हैं, जैसा कि आवश्यक गैसें अमोनिया, NH3, मीधेन, CH4, अत्वा हाइडरोजन सलफाइव, H2S, जिससे एक एमीनो अमल तथा प्र Thermo Acidophilus, Halophilus, Methanogen अपनी उपा पचई क्रियाओं के परिणाम स्वरूप मीधेन का निर्मान करते हैं, Oxygen की उपस्थिती में Methanogen की मृत्य हो जाती है, इस प्रकार वे दलदली तथा कच्छ क्षेत्र में पाई जाती है, जिसमें सभी Oxygen अन्य जीवधारियों द्वारा ग् द्वास करते हैं, दलदलों और कच्छ की मीधेन गंध, विशेशता का कारण मीधेनोजन ही है, थर्मो एसिडोफिलस, अत्यधिक गर्म तथा अमली वातावरणों में वास करते हैं, जैसा की गर्म जहरने, कई थर्मो एसिडोफिलस, हाइडरुजन सलफाइड को अपनी पूजा स्रोत के रूप में प्रयोग करते हैं, हालोफिलस, अत्यंत लवणिय वातावरण में जीवित रहते हैं, जैसे ग्रेट सॉल्ट जील तथा मृत सागर, जोकी अत्यधिक ख्षारिय वातावरण है, यू बाक्टिरिया, बाक्टिरिया की प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं में एक बाह कोशिका भित्ती होती है, जो प्लाजमा जिल्ली को घेरता है, जो आंतितह अक्षिय राइबोजोम से युक्त साइटोप्लाजम को घेरता है, उनमें साधारन तह केंद्रक क्लोरोप्लास्ट तथा माइटोकॉन्रिया जैसे संगलग्न अंगों की जिल्ली का अभाव होता है, डिने की वर्तोल स्ट्रैंड जो कोशिका न्यूक्लियोईड के एक भाग में प्राया कुंडलित होते हैं, एक क्रोमोजोम के रूप में काम करता है, उपापचय क्रियाएं जैसे की इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण तथा प्रकाश संग्षलेशन प्लाजमा जिल्ली में होत जो कभी कभी कोशिका के अंतरंग भाग की ओर मुडती है, बक्टीरिया की सबसे सामान्य आकृती चड़ाकर जिसे बैसिलाई, गोलाकार, जिसे कोकाई तथा कौर्क्स्कृू की आकार, जिसे स्पाईरिला कहते हैं, बक्टीरिया की कोशिका भित्ती में अद्वित्तिय ग्राम, स्टैनिंग तकनीक बैक्टीरिया में कोशिका भित्ती रचना के दो प्रकारों में भेद करता है, जो उन्हें ग्राम धनात्मक तथा ग्राम रिनात्मक के रूप में वर्गी कृत करने में हमारे सहायक हैं. अनेक बैक्टेरिया गतिशील होते हैं तथा इन में एक याधिक फ्लाजला होते हैं. यू बैक्टेरिया निम्न आठ प्रकार के होते हैं. एक्टिनो माइसिस, केमो ऑटोट्रॉफ, साइनो बैक्टेरिया, एंटेरो बैक्टेरिया, ग्लारिंग तथा मुकुलन बैक्टेरिया, स्यूदो मुनास, रिकटी सीैसिस तथा क्लेमाइडियास, स्पाइरो चैट्स. Actinomyces वीजानु उत्पन्न करने वाले जाल शाखित तन्तुमई ग्राम धनात्मक म्रिदा बैक्टेरिया है Chemo Autotrophic बैक्टेरिया है जो अपनी उजा अकार्बनिक रसायनों से प्राप्त करते हैं Cyanobacteria प्रकाश संग्षलेशी बैक्टेरिया का एक रूप है जो समुदरी तथा स्वच जल वातावरण में सामान्य गेहरे पिग्मेंट वाले होते हैं तथा प्रदूशित जलों में पुश्पन उत्पन्न करते हैं Enterobacteria ग्राम रिनात्मक छड़ाकार बैक्टेरिया है जो बीजान उत्पन्न नहीं करते हैं प्रायः वायविय परपोशी रोगवाहक होते हैं तथा ब्यूबोनिक प्लेग तथा हैजा उत्पन्न करते हैं ग्लाइडिंग तथा मुकुलन बैक्टेरिया ग्राम रिनात्मक होते हैं जो ग्लाइडिंग गती प्रदर्शित करते हैं Pseudomonas polar flagella वाले ग्राम रिनात्मक परपोशी हैं जो मृदा बैक्टेरिया का सामान्य रूप हैं तथा कुछ पादपों के रोगवाहक हैं रिकेटीसीयस तथा क्लिमाइडियस लगु ग्राम रिनात्मक अंतरा कोशिकिय परजीवी हैं जो मानव के रोगवाहक हैं रिकेटीसीयस तथा क्लिमाइडियस लगु ग्राम रिनात्मक अंतर कोशिकिय परजीवी हैं जो मानव के रोगवाहक हैं स्पाइरोकीट्स दोनों सिरे पर फ्लाजला युक्त लंबी कुंडलित कोशिकाएं होती हैं जो जली अवातावरण में समान होते हैं तथा रोगवाहक होते हैं क्या आप जानते हैं? क्लासिकल टेक्सोनोमी मौर्फोलोजिकल गुणों पर आधारित है फाइलोजिनेटिक टेक्सोनोमी की शुरुवात एंगलर तथा प्रेंटल ने किया था क्लेडोग्राम, क्लेडिसाटिक में एक शाखित डाइग्राम है जो उनके व्युत्पन गुणों के संबंध में प्रजातियों के बीच संबंध ने रूपित करते हैं कैरोलस लीनियस ने फाइलं तथा प्रोटिस्टा शब्दों को स्रजित किया था लाल डाटा पुस्तक विलुप्त तथा संकट ग्रस्त जीवधारियों का रिकॉर्ड रखता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं पादपों तथा जन्तुओं का जैविक वर्गी करण सर्व प्रथम अरस्तु ने सरल मॉर्फोलोजिकल गुणों के आधार पर प्रतिपादित किया लीनियस ने सभी जीवधारियों को बाद में दो जगतों प्लांटा तथा अनिमेलिया में वर्गी कृत किया प्रतिकर ने एक विस्तृत पाँच जगत वर्गी करण मॉनेरा, प्रुटिस्टा, पंजाई, प्लांटा तथा अनिमेलिया प्रस्तावित किया पाँच जगत वर्गी करण के मुख्य आधार, कोशिका संग्रचना, शरीर संगठन, पोशन की विधी तथा प्रजिनन, तथा फाइले जेनिटिक संबंध थे पाँच जगत वर्गी करण में बैक्टीरिया को मुनेरा किंग्डम में शामिल किया गया है बैक्टीरिया वितरन में समकालीन है